नमस्ते विद्याती मीत्रों जैसे मैंने आपको चेप्टर पांच समझाया उसका पार्ट टू है यहाँ पे सारे उल्टे सब्द लिके हुए हैं हमें उसके सही सब्द बनाना है यहाँ पे लिका हुआ है योगा तो सही उतर होगा गाया उसी तरह दूसरे चित्र में ऐसे लिका है जरसू तो यह चित्र दिख रहा है सूरज का तो सूरज का उल्टा करोगे तो जरसू लेकिन हमें उसका सही सब्द लिकना है तो लिकना है सूरज हमें इस बोक्स के दोरान सही उतर की सूची बनानी है और सही उत्तर लिखना है तो मैं आपको बताते जारी हूँ जैसे टू नंबर पर सुरज है तीसरा नंबर में लिखा है दंबर यानि होगा बंदर मैं आपको सब्दर लिख के भी बता रहे हूँ यानि आपको पता चलेगा बोक्स देखने की जरूर नहीं पड़ेगी सिप पेंसिल का इस्तेमाल करिए ये है लड़के का चित्र तो जैसे उसका उल्टा होगा काडल तो होगा लड़का लड़का ये है हाँ हमें उल्टे को सही सब्दर लिखना है तो होगा चू हाँ ये चित्र है एनक हमें इसका शहीं उत्तर लिखना है न एक तो ए नक हमें इसे तरह सब्दा लिखते जाना है जिसे इधर बताया उसे तरह आपको भी लिखना है अबी मैं सीव आपको बता रही हूँ तब पंग यानि होगा पतंग तो आपको इसमें भी बतायागा है पतंग अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप उत्तर देख कर लिख शक्ते हो अगर समझ में आ रहा है तो आप पहले उल्टे सब्दली क्लो नोटबुक में और फिर उसको उसा ही बनने का प्रयास करिए और वीडियो सुनिए रिकब यानि उसका होगा बकरी तो आपको इसमें लिखा हुआ है बकरी ये रहा फिर है माली यानि इ माली ये भी इदर लिखा हुआ है आपको बक्स के उप्योग कर सकते हों चागी ब बगी चाँ यहां पे बगी चाँ पी दिखाई दे रहा है आपको वो भी उत्तर में कर सकते हों तवा दवा तरईया गव गव रई या जब उत्तर आपको इसी बॉक्षर के दोरान मिल सके गान तो आपको इस एक्षेशाइज मिलेगी उसमें आपको प्रेक्टिस करनी है थैंक्यू स्टुडांट्स